गाइज यह जो न्यूज आ रही है न महारास्टर में लॉकडाउन ठीक है इदर केसीज बढ़ रहे है उदर केसीज बढ़ रहे है इन न्यूज को सुनके कोई शॉर्ट पोजिशन मत बना लेना ठीक है कोई शॉर्ट पोजिशन मत बना लेना दा मोर नेगेटिव न्यूज व भी है ठीक है रिटेलर विल क्रियेट मोर शॉर्ट पोजिशन अकोर्डिंगली ठीक है एन एफाई विल टेक मार्किट टू दर न्यू हाइज उनके अगेंस्ट ही चलेगा तो ठीक है आप लोगों को रिटेलर की तरह नहीं सोचना है ये न्यूज बगेरा इनके बेस पर कोई पोजिशन मत बना लेना फस जाओगे फिर रोओगे ठीक है मेरी सबसे खास बात आप सबसे इंपोर्टेंट चीज़ आज याद रख लो न्यूज देखना छोड़ दो ठीक है तिल दा टाइम को वह इतनी सीवर नहीं है जैसे की यूएस रशिया की लड़ाई होगी ठीक है चाहिना ने कुछ बहुत ही क्या कहते है यूएस चाहिना के बीच में ट्रेडवार का कोई बहुत ही बड़ा कुछ ऐसा स्टैपना ले लिया हो कि अनलिस्टिट कर दिया जाए कंपनी इसको कंपनी इसको निकाल दिया जाए जब तक ऐसी न्यूज ना हो जो बहुत ही क्या क तो तब ही हम position लेंगे ऐसी news के base पे सोच साज के position नहीं लेनी है ठीक है market इन news का फाइदा उठाता है ठीक है और समझ रहे हो आप लोग short करके बैठ जाओ के वो आप लोग के opposite चलेगा ऐसी करता है market पिछला एक साल आप देखते आ रहे हैं कितनी जितने ज्यादा कोरोना के नंबर मार्केट उतना ही तेज भागता चला गया तो और आपको मैं क्या example तो इन news को कोई जादा दिमाग मत चड़ाओ ठीक है cm उद्दव ये ठाकरे 6 मैं रोड मैं 4 ये नहीं नहीं news आ रही है ये आपके दिमाग को हिलाएंगे बट आपने लेवल पे खेलना है ठीक है थैंक ये जादा इदर अदर दिमाग मत लगाईए बेकार की चीजे हैं ये रिटेलर इनको देखके short position क्रेट करेगा और FI market चड़ा देगा market उल्टाई चलेगा रिटेलर के हमेशा ध्यान रखना